दोस्तों, ज़मीन सर्वे से पहले जो है सभी ज़मीन को आधार कार्ड और मोबाइल नंबर के साथ लिंक किया जा रहा था। ऐसे में दोस्तों, जैसे अगर आप यहाँ पे सारा कागजात कर्मचारी के पास जमा किए होंगे तो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि जो है उसको लिंक कराना बहुत जो है अनिवार्य था। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से जो है आप ऑनलाइन प्रोसेस के माध्यम से चेक कर सकते हैं कि जो है आपका यहाँ पे ज़मीन आधार कार्ड के साथ लिंक हुआ है या नहीं हुआ है। अगर आप दोस्तों यहाँ पे दस्तावेज जमा नहीं किए हैं फिर भी दोस्तों जैसे इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और इस प्रोसेस के माध्यम से आप चेक कीजिएगा कि जो है आपका ज़मीन आधार कार्ड के साथ लिंक हुआ है या नहीं हुआ है। ठीक है, तो चलिए जो है आज की इस वीडियो को दोस्तों शुरुआत करते हैं। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले जो है आप गूगल ओपन कीजिएगा और यहाँ पे आपको लिखना है bihar भूमि, लिखकर यहाँ पे सर्च कीजिएगा। फर्स्ट वाला दोस्तों आपको वेबसाइट देखने को मिलेगा। आपको दोस्तों जैसे इसी पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है इसको क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे आना है और नीचे में जो है एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा check Aadhaar mobile seeding status. ठीक है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपको जैसे यहाँ पे कंप्यूटराइज जमाबंदी नंबर यहाँ पे आपको मांगा जाएगा, तो ये जो है आपको रसीद पर मिल जाएगा। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कहाँ पे जो है कंप्यूटराइज जमाबंदी यहाँ पे नंबर लिखा हुआ रहता है।
आप यहाँ पे दोस्तों
दोस्तों देख सकते हैं ये जो है मेरे पास खेत का रसीद है और यहाँ पे देख सकते हैं जमाबंदी संख्या दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, तो इसी को जो है दोस्तों वहाँ पे आपको फिलअप करना है। ये जो है दोस्तों आपको ज़मीन का जो रसीद होगा उस पर आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने जो है यहाँ पे कंप्यूटराइज जमाबंदी नंबर यहाँ पे दर्ज किया और चेक स्टेटस वाले बटन पर दोस्तों जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि जो है आपका मोबाइल नंबर के साथ दोस्तों यहाँ पे लिंक है या नहीं है। ठीक है, ये मोबाइल नंबर के साथ लिंक है और आधार नंबर के साथ लिंक नहीं है। अगर आधार नंबर भी इसमें अगर लिंक रहता तो यहाँ पे जो है लास्ट का चार डिजिट दोस्तों जैसे आपको यहाँ पे आधार कार्ड का देखने को मिल जाता। एक दूसरा जमाबंदी संख्या भी दोस्तों मैंने यहाँ पे दर्ज किया और देख सकते हैं लिखा हुआ है इंटर यूनिक जमाबंदी number is not link with any mobile और आधार नंबर। ठीक है, ये जो है लिंक नहीं हुआ है, यानी जो है एक लिंक है और एक लिंक नहीं है। तो दोस्तों जैसे आप इस प्रोसेस के माध्यम से बहुत ही आसानी से आप पता कर सकते हैं ये आपका जो है यहाँ पे ज़मीन आपका जो है आधार कार्ड के साथ या जो है मोबाइल नंबर के साथ लिंक है या नहीं है। तो आशा करता हूँ यह वीडियो आपको ज़रूर हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दोस्तों ज़रूर कीजिए। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में।